मोधी जी ने 2014 में फरजी भाषणों, जुमलों, जुटेवादों, मीडिया मेरेजमेंट और फेक निउस की आंधी के दम पर हमारी आखों में धूल जोग कर सत्ता हासिल की 2019 में पुलवामा हमले की आड में अपने कुशासन को छिपा कर उनाज जनता को धोखा देने में सफल रहे इसका खामियाजा आज पूरा देश भुगत रहा है, देश भीशन महंगाई, बेरोजगारी, समाजिक तनाव, आर्तिक तबाही के दौर से गुजर रहा है अब इस देश को समालना भाजपा के बस की बात नहीं दे गई है अगर आज फिर आप भाजपा के बहकावे में आ गए, उनके राजनेती एजेंडों में फस गए, तो भारत पूरी तरह फस जाएगा आज बीजेपी को वोट देने का सपस्ट मतलब है अपने बच्चे को बेरोजगार बनाना देश से लोक्तंत और समविदान को खतम करना आरक्षन को समाप कर दलित आदिवासी ओबिसी का हक मारना नीजीकरन के माध्यम से सरकारी नौकरी खतम करना प्रजुवल रेवन्ना जैसे हैवानों को सपोर्ट करना मनिपुर की पीडित बहनों का खिलाफ करना बिएच यू गैंगरे पारोपियों को सपोर्ट करना दलिता दिवासी ओट चार को सपोर्ट करना इलेक्टारल बॉन्ड की लूट को सपोर्ट करना जानलेवा वैक्सिन को सपोर्ट करना इसलिए आईए इस बार पिछली गलतियों को भूल कर इस देश और समाज को बर्बाद होने से बचाएं 25 मई और एक जुन को हाथ पर बटन दवा कर इंडिया को जिताएं